एपिसोड 39 मुझे उसके 8 पैक्स की याद रही है। क्रियांशी को ब्रेकफास्ट ना करते देखकर सुहानी ने प्यार से उसके सिर पर हाथ रखा और उसे समझाते हुए कहा कि तु क्या सोच रही हो बेटा, खाओ ना। क्रियांशी ने उसकी तरफ देखा और भारी गले से बोली, मम्मा आप तो कहती है मैं बहुत बड़ी भुलक कर हूँ, मैं सब चीजे भूल जाती हूँ, फिर मैं उसे क्यों नहीं भूल पा रही हूँ, मैं क्यों उसे अपने दिमाग से नहीं निकाल पा रही हूँ, मैं उसे चाहती हूँ, मम्मा, मैं उसे भूलना चाहती हूँ, प्लीज मम्मा कुछ करिये, मैं उसे भूलना चाहती हूँ, बोलते हुए उसकी आँखों में आंसु आ गए थे, ये देखकर सुहानी ने जल्दी से उसे अपने गले से लगा लिया और उसके सिर को सहलाते हुए कहा, मे सिद धोखा बरदाश्ट नहीं हो रहा, पर कि तु एक दिन सब ठीक हो जाएगा, तुम्हारे डेड़ और मैं हम दोनों तुम्हारे लिए एक ऐसा प्रिंस लेकर आएंगे जो तुमसे बहुत प्यार करेगा, तुम्हारा बहुत ख्यार रखेगा, तुमने कभी धोखा नहीं रहा था, सिद ने जब क्रियांशी को रोते देखा तो उसे भी अपनी बहन के लिए बुरा लगने लगा, उसने अपनी मुठी में कसकर दबाते हुए खुद से कहा, आग तुने मेरी किट्टू दी को रुलाया, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा, बस एक बार तु मेरे सा आजा, फिर मैं तुझे मार मार कर तेरी चतनी बना दूंगा, मेरी किट्टू दी हसते हुए बहुत अच्छी लगती है और आज रोते हुए वो कितनी बुरी लग रही है और ये सब तेरी वजह से हो रहा है, आग तु तो गया अब, सुहानी क्रियांशी को समझा ही रही थ गए, उसे भूल जाओ, उसके बारे में जितना सोचोगी वो तुम्हें उतना याद आएगा, उद्धरन चिन्ह, क्रियांशी रोते हुए बोली, पर मासी मैं उसे भूलना चाहती हूँ, मैं भूल नहीं पा रही, मुझे बार बार उसके एट पैक्स याद आ रहे है, उद् क्रियांशी सुबकते हुए बोली, नहीं ममा थाकुर बहुत फरूस है, उसने मुझे रहने के लिए अलग कमरा दिया, वो तो मुझे अपने रूम में घुसने भी नहीं देता था, उद्धरन चिन्ह, ये सुनकर सुहानी ने सुकून की सांस ली, तभी समीरा ने उससे पू आला गई और मुस्कुराते हुए बोली, मासी ठाकुर के आर्ट पैक्स बहुत स्ट्रॉंग है, आप देखोगे ना तो आपका भी मन करेगा उससे टच करने का, उसकी बॉड़ी एक फाइटर की तरह एकदम स्ट्रांग है, वो बहुत पावफुल है मासी, उद्धरन चिन् सुनकर समीरा ने अपना सिर पीट लिया और सुहानी की तरफ देखते हुए कहा, कि तुको आख से नहीं उसके आर्ट पैक्स से प्यार हो गया है, उद्धरन चिन्ह, सुहानी ने उसकी बात पर मुँ बना लिया और क्रियांशी से बोली, कि तु बेटा बैड मैनल्स, किसी क के बारे में इस तरह बात नहीं करते, उद्धरन चिन्ह, इस बात पर क्रियांशी तपाक से बोली, पर मम्मा मैंने किसी और के बारे में कहां कहा, मैं तो ठाकुर के बारे में बात कर रही हूँ और आप भी तो पापा के बारे में मासी से एक बार ऐसे ही बात कर रही थी, उ लहकर वो चली गई। उसके पीछे-पीछे समीरा भी चली गई। सिद भी क्रियांशी और उनकी बाते सुन रहा था उनके जाते ही। वो अपनी चैसे उठते हुए टेबल पर जुक कर क्रियांशी से धीमी आवाज में बोला क्या सच में आक के आर्ट पैक्स है। क्रियांशी ने मुस्कुराते हुए हमम कह दिया। सिद ने आगे कहा क्या वो रोमन रिंग्ज जीतना स्ट्रांग है। क्रियांशी होथो पर प्रावडनेस से भरी स्माइल लिये बोली और नहीं तो क्या। तू देखेगा तो उसका फैन बन जाएगा। सिद ने भी आने पर ध्यान दे और खाखा कर फट जा। तुझसे कितनी बार कहा है मैंने। थोड़ा सा अपना वेट लूज कर लूज कर पर नहीं। तुझे तो अपना वेट गेन करना है गेन करना है और एक दिन तु खाखा कर बैलून की तरह फट जा। उधरन चिन है। उसकी बात स मुझे वो आक मिल जाए, फिर मैं उसका मडग कर दूंगा, उसकी वज़े से आज मेरी फिर से बेजती हुई है, मैं उससे नहीं छोडूंगा, मैं उससे मार दूंगा, फिर देखता हूँ, उसके मरने के बाद आप उसकी तारीफों की पुल कैसे बांधती हो, उद्धरन चिन ये कहकर वो क्रियांशी को घूरते हुए चला गया, कियान और अहान दोनों जब घर आये तो कियान स्टेर्स से सीधा उपर जाने लगा, ये देखकर अहान ने उसे रोकते हुए कहा, कियान मुझे तुछ से बात करनी है, कियान तो सुन रहा है, मुझे तुछ से बात करनी ह कियान ने बिना उसकी तरफ देखे स्टेयर्स चड़ते हुए कहा अभी नहीं यहान हम बात करेंगे पर अभी नहीं यह कहकर वो अपने रूम में चला गया उसने रूम में आते ही अपनी कबद खुली और उसमें कुछ धूंदने लगा सुहानी जब रूम में आये तो रूम का नजारा देखकर वो हरान रह गई कबद के सारे कपड़े बैट पर फैले हुए थे और कुछ फ्लो पर फैले हुए थे और कियान कबद में कुछ धूंद रहा था ये सब देखकर सुहानी उसके पास जाते हुए बोली ये क्या कर रहे हैं आप अगर आपको कुछ चाहिए था तो मुझसे कहते मैं आपको धूंड कर देती है ये क्या हालत कर दी अपने रूम की और पुरे कबड की उधरन चिन्ह बोलते हुए सुहानी उसके पीछे जाकर खड़ी हो गई थी उससे लग रहा था कि क्यान उससे कुछ तो कहेगा पर वो बिना कुछ कहे खामोशी से कबड में कुछ धूंड ता रहा ये देखकर सुहानी ने उसके कंदे पर हाथ रखते हुए कहा क्या हुआ क्यान आप क्या धून रहे हैं प्लीज मुझे बताए क्यान ने बिना उसकी तरफ देखे कहा सुहानी वो अल्बम कहा रखी है जिसमें तुम्हारी फैमिली फोटो है उद्धरन चिन्ह जैसे ही उसने ये कहा उसके हाथ में वो अल्बम आ गई क्यान अल्बम को लेकर बैक गया और उसे खोल कर देखने लगा सुहानी भी असमंजस में उसे देखते हुए उसके सामने जाकर बैक गई और आल्बम को देखकर उससे बोली क्या हो गया आपको आप सालों बाद क्यों इसे देख रहे हैं, क्या कोई बात है उसकी बात पर कियान ने कहा, हाँ बात तो है, वो हमसे नाराज है, किसी बात से वो हमसे बदला लेना चाहता है, वो गुस्सा है सुहानी हमसे उसकी बाते सुहानी को समझ नहीं आ रही थी तो उसने कियान का हाथ पकड़ कर उसे रोकते हुए कहा कौन नाराज है हम से कौन गुस्सा है आप किसकी बात कर रहे हैं कियान ने अल्बम में देख रहे कर्म की फोटो को देखते हुए कहा ये नाराज है हम से उद्धरन चिन्ह सुहानी ने उसकी नजरों का पीछा किया और कर्म की फोटो को देखकर वो अपनी भवहे सिकुल कर बोली कर्म किया ने कहा हाँ कर्म कर्म ही आँख है उद्धरन चिन्ह ये सुनते ही सुहानी की आँख है शौक में बड़ी हो गई और वो इक नजर कर्म की फोटो को देखकर कियान से बोली ये आप क्या कह रहे हैं ये कैसे हो सकता है कर्म आँख कैसे हो सकता है कियान ने उसे देखते हुए कहा यही सच है सुहानी कर्म ही आँख है और फिर वो आज के पूरे इंसिडेंट के बारे में सुहानी को बताने लगा उसकी पूरी बात सुनकर सुहानी और हैरान रह गई उससे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कर्म आग कैसे बन सकता है और अतीत में ऐसा क्या हुआ जिसका दोशी वो उन दोनों को समझता है क्या हम जानते हैं उसके साथ क्या हुआ था उस दिन के बाद से तो हम दोबारा उससे मिले भी नहीं तुमने कहा कर्म के देड़ वापस आकर उसे औस्ट्रेलिया ले गए हैं और फिर हम कभी उससे मिले भी नहीं ना एक दूसरे से बात की तो हमें कैसे पता सुहानी उसके साथ क्या हुआ और वो क्यु सबका जिम्मिदार हमें मानता है इस बात पर सुहानी ने सोचते हुए कहा कहीं इसा तो नहीं कियान हमारे आने के बाद कुछ हुआ हो उधरन चिन्ह कियान ने सिर हिलाते हुए कहा पता नहीं पर हमें पता करना होगा वो मुझे अपना अतीग बताने के लिए तैयार नहीं अब हमें खुद ही पता करना होगा कि उसके साथ आखिर हुआ क्या था, क्यूं वो कर्म राजावत से आग बन गया, सुहानी ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए उसे कंसोल करते हुए कहा, मैं इस बारे में देट से बात करती हुँ, देट को जरूर कुछ पता होगा, उद्धरन चिन्ह, किया ने प्यार से उसके गाल पर हाथ रखा और उसे देखते हुए सिर हिला दिया, वही दूसरी तरफ आख अपने घर में ही बार में बैठा था, वो एक के बाद एक शौट्स लिए जा रहा था, उसे इतना ड्रिल करते देखकर देवा ने उस पर गुस आख ने उसकी बात पर कुछ नहीं कहा और खामोशी से उसकी बात सुनता रहा, तभी अर्चित ने भी उससे समझाते हुए कहा, आख जस्ट रिलेक्स, तू क्यों इतना सोच रहा है, सत सामने आने से हालात नहीं बदल जाएंगे, ना हम बदल जाएंगे, हम भी वही है और हमारा रिवेंज भी वही है, कयान ओबरोय को तरपाना और उससे बदला लेना, यही हमारा एम है, जिसे हम बहुत जल्द पूरा करेंगे, उधरन चिन है, उसके चुक होते ही आख ने कहा, मुझे गुस्सा इस बात पर नहीं आ रहा, मुझे गुस्सा खुद पर आ रहा है, जिस इंसान ने हमें बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, मैं उस इंसान की जान कैसे बचा सकता हूँ, मैंने क्यूं नहीं उससे मर जाने दिया, मैंने क्यूं उससे बचा लिया, यह सुन देवा ने उसने कंदे पर हात रखते हुए कहा, जो होना था हो गया, अब ये सोच की आगे क्या करना है? क्यूंकि सचप क्यान ओबर रॉय को पता चल गया है और ये भी सोच की दद्दा वापस आएंगे तो उनसे क्या कहेंगे? उद्धरन चिन्ह उसका साथ देते हुए अर्चित ने कहा सही कहा तुने दो साल की मेहनत मेरी वेस्ट नहीं हो सकती क्यान शी भी आगे